हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का एक और नई class में और बेस्ट नोट्स ट्यूटोरियल में आप सभी लोगों का स्वागत है। आशा है आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो चलिए आज की नई class शुरू करते हैं और आज हम बात करने वाले हैं ukpsc और UKSSSC में पूछे जाने वाले 20 इंपॉर्टेंट MCQs के बारे में। और ukpsc के कंप्लीट नोट्स मैं आपको उत्तराखंड MCQ series में पढ़ा रहा हूं। और यदि आप इस PDF को लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स और फर्स्ट कमेंट में आपको WhatsApp group link मिल जाएगा, आप वहां से ज्वाइन कर सकते हैं या आप हमें कॉल या मैसेज कर सकते हैं। स्क्रीन पर आपको नंबर दिखाई दे रहा होगा। तो चलिए बिना देरी किए आज की नई class की शुरुआत करते हैं। पहला MCQ है आप लोगों के लिए, प्रसिद्ध पेशावर कांड कब हुआ था? 1929 में, 1930 में, 1931 में और 1932 में। तो इसमें जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, सन 1929 में। ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर है। आप यहाँ पे स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा 23 अप्रैल 1930 में पेशावर कांड घटित हुआ था। आप अगर नोट्स बना रहे हैं तो आप नोट्स में लिख सकते हैं या आप PDFs ले सकते हैं ग्रुप में जुड़ के। और पूर्ण स्वराज को लेकर आंदोलन चल रहा था उस समय देश में। इसके बारे में बाकी ज़्यादा इम्पोर्टेंट तो है नहीं। अगला MCQ है, निम्नलिखित में से उत्तराखंड की प्राचीन जाति या प्रजाति नहीं है। यक्ष, नाग, खासी और किन्नर। यानी उत्तराखंड का जो प्राचीन समय था उस समय उत्तराखंड की जो प्रजाति थी वो कौन नहीं थी? यक्ष, नाग, खासी, किन्नर। तो इसमें खासी एक प्रजाति है जो कि बाहर देशों राज्यों में निवास करती थी, ये उत्तराखंड में निवास नहीं करती थी। यानी यक्ष, नाग और किन्नर प्राचीन समय में उत्तराखंड की प्रजातियां थी, खासी नहीं थी। अगला MCQ है, डोला पालकी का संबंध निम्न से किससे है? किसानों से, महिलाओं से, शिल्पकारों से और आदिवासियों से। तो ऑप्शन नंबर सी आपका इसमें सही आंसर है, शिल्पकारों से। डोला पालकी का संबंध शिल्पकारों से था। अगला MCQ है, निम्नलिखित में से कुमाऊं में चंद शासन का जन्मदाता कौन था? राजा ज्ञानचंद्र, राजा कल्याणचंद, राजा थोहरचंद और राजा सोमचंद। तो इसमें जो सही आंसर है वो था ऑप्शन नंबर डी, राजा सोमचंद। कुमाऊं में चंदवंश का जो चंदवंश या चंद शासन का जो जन्मदाता था वो था राजा सोमचंद। अगला MCQ है, उत्तराखंड राज्य के कितने जिले चीन यानी तिब्बत से सीमा बनाते हैं? 1, 2, 3 और 4। तो जो उत्तराखंड राज्य के जो ज़िले हैं वो केवल 3 ज़िले ऐसे हैं जो चीन से सीमा बनाते हैं और वो ज़िले हैं आपके पिथौरागढ़, चमोली और उत्तरकाशी। ये 3 ज़िले तिब्बत चीन की सीमा से सीमा बनाते हैं। अगला एमसीक्यू है, निम्नलिखित में से दारमा एवं ब्यास घाटियों को जोड़ने वाला दर्रा है? सिनला, ऊंटा, जातिया और रामल। तो इसमें जो सही आंसर है वो है सिनला, ऑप्शन नंबर ए। दारमा और ब्यास घाटियों को जोड़ने वाला जो दर्रा है वो है Sinla, option number A is right answer. अगला एमसीक्यू है, प्रसिद्ध फूलों की घाटी उत्तराखंड के किस जनपद में स्थित है? रुद्रप्रयाग, पिथौरागढ़, चमोली और उत्तरकाशी। तो इसमें जो आपका सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, चमोली। फूलों की घाटी कहाँ स्थित है? वो है चमोली ज़िले में। और फूलों की घाटी यानी flowers valley, the valley of flowers आप कह सकते हैं। इसके बारे में मैंने आपको पहले ही बता रखा है। अगला एमसीक्यू है, निम्न वन्य जीव विहार व उनके स्थापना वर्ष में कौन सुमेलित नहीं है? गोविंद 1955, केदार 1972, अस्कोट 1986 और नंदौर 2012। क्वेश्चन है कि निम्न वन्य जीव विहार व उनके स्थापना वर्ष में कौन सुमेलित नहीं है? अगला एमसीक्यू है, नंदा देवी जीव आरक्षित क्षेत्र उत्तराखंड के किस जनपद में स्थित है? टिहरी में, नैनीताल में, पिथौरागढ़ में और चमोली में। तो option number D is your right answer, Chamoli में। नंदा देवी जीव आरक्षित क्षेत्र उत्तराखंड के चमोली जनपद में स्थित है। और अगला एमसीक्यू है, उत्तराखंड में विकेट बंदोबस्त कब हुआ था? 1863 से 1873 में, या 1873 से 83 में, 1853 से 63 में और 1883 से 93 में। तो इसमें जो आपका सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, 1863 से 1873 में। अगला एमसीक्यू है, जाह्नवी नदी का संबंध निम्न में से किस नदी से है? काली, रामगंगा, अलकनंदा और भागीरथी। तो आपका इसमें जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, भागीरथी। जाह्नवी नदी का जो संबंध है वो है भागीरथी नदी से। अगला एमसीक्यू है आप लोगों के लिए, निम्नलिखित में से भारत का प्रथम राष्ट्रीय पार्क कौन सा है? ऑप्शन नंबर ए है राजाजी राष्ट्रीय पार्क, फूलों की घाटी, जिम कार्बेट राष्ट्रीय पार्क और गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान या पार्क आप कह सकते हैं। तो इसमें जो आपका सही आंसर है वो है जिम कार्बेट राष्ट्रीय park. Option number C is your right answer. Bharat का ये प्रथम राष्ट्रीय पार्क है जिम कार्बेट राष्ट्रीय park. Option number C is your right answer. ये D13 या D12 में MCQ series में आपको इसके बारे में बता दिया था। होपफुली कि आपको ये रिमेंबर हो चुका होगा। और हम चलते हैं अगले।
अगला एमसीक्यू है, निम्नलिखित में से सही युग्म का चयन कीजिए। Gangotri national park Uttarkashi, Binsar wild life sanctuary Almora, Sona नदी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। ए और बी दोनों सही। तो इसमें जो सही आंसर है वो है ए और बी दोनों सही हैं। सोना नदी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी इसके बारे में कुछ नहीं है। बाकी गंगोत्री नेशनल पार्क है उत्तरकाशी में और विंसर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है अल्मोड़ा जिले में। अगला एमसीक्यू है, निम्नलिखित में से मैती आंदोलन के प्रेरणा कौन थे? कल्याण सिंह रावत, जगत सिंह चौधरी, सुंदरलाल बहुगुणा और गौरा देवी। तो इसमें जो सही आंसर है वो है option number A, Kalyan Singh Rawat. Kalyan Singh Rawat Maiti आंदोलन के प्रेरणा थे। मैती एक भावनात्मक और पर्यावरण आंदोलन है। उत्तराखंड में जीव विज्ञान के जो प्राध्यापक कल्याण सिंह रावत की सोच से इस मुहिम की शुरुआत हुई थी। और अभी वर्तमान में चमोली जनपद की बात की जाए तो वहाँ एक अभियान का रूप ले चुकी है मैती आंदोलन। मैती यानी शादी के समय दूल्हा और दुल्हन द्वारा फलदार या कोई भी वृक्ष का रोपण करना, और मैती का जो अर्थ होता है वो होता है मायका। मैती आंदोलन के जनक हम कह सकते हैं श्री कल्याण सिंह रावत जी। वो कहते हैं कि इस आंदोलन की जो हमें प्रेरणा उन्हें कहाँ से मिली है, वो मिली है चिपको आंदोलन से। अगला एमसीक्यू है, चरक संहिता में उत्तराखंड क्षेत्र को क्या कहा गया है? औषधि घर, वानस्पतिक बगीचा, औषधि धाम और औषधि उपवन। ऑप्शन नंबर बी आपके इसमें सही आंसर है, वानस्पतिक बगीचा। चरक संहिता में उत्तराखंड क्षेत्र के लिए कहा गया है वानस्पतिक बगीचा। अगला एमसीक्यू है, उत्तराखंड राज्य में तकनीकी हस्तांतरण योजना के तहत 670 न्याय पंचायतों में फार्मर टू फार्मर्स अप्रोच कार्यक्रम कब शुरू किया गया था? तो वो किया गया था आपका 2005 और 6 में। Option number D right answer. अगला एमसीक्यू है, स्वतंत्रता के बाद उत्तराखंड राज्य में पहला भूमि बंदोबस्त कब किया गया था? तो वो किया गया था आपको ऑप्शन नंबर सी 1960 और 64 में। अगला एमसीक्यू है, श्री पूर्णागिरी मंदिर उत्तराखंड राज्य के किस जिले में स्थित है? तो वो है आपका ऑप्शन नंबर बी चंपावत जिले में। अगला एमसीक्यू है, कटारमल सूर्य मंदिर की वास्तुशैली क्या है? नागर, द्रविड़, उत्तराखंड और मुगल। तो इसमें जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी उत्तराखंड शैली। अगला एमसीक्यू है, निम्न में से उत्तराखंड का सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान आपका इसमें सही आंसर है। क्षेत्रफल वाला राष्ट्रीय उद्यान है गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान।
तो दोस्तों इसी के साथ हमारा डे 14 भी समाप्त होता है। तो दोस्तों बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का यहाँ तक जुड़ने के लिए। होपफुली कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। एक यूट्यूबर यही बोल सकता है। और यदि आप UKPSC और UKSSSC की तैयारी कर रहे हैं तो हमारी ओर से आपको अग्रिम बधाइयाँ और शुभकामनाएँ। Thank you for watching. Stay connected, stay blessed.